तो जैसे कि आप देख सकते के गेट का एक्जाम का जो फर्स शिफ्ट अभी मेकैनिकल का वो एंड हुआ है और यहाँ पर बहुत सारे स्टुडेंट आप देख सकते हैं अभी एक्जाम देगर के बाहर निकल रहे हैं तो हमारे साथ है आपका नाम बताएंगे हिमानशू राना हमारे साथ है इन्होंने मेकैनिकल का पेपर दिया हुआ है फर्स शिफ्ट में अभी तो पेपर का एक्सपिरेंस कहीं था आपका अच्छा है था मौस से अच्छा प्रमाइब पेपर में मतलब डिफिकल्टी लेवल कैसा था पेपर का पिछले बाद दिया था उससे थोड़ा इजी लगा मेरे को मतलब इस बार कट आफ आई जाने के थोड़े चांसे हैं तो अगर मैं पूछू के बाकी लोगों का आपके साथ में आपके कुछ दोस्ते उनका किस तरह के का मतलब ओपीनियान है पेपर के रिगारिंग अभी कुछ लोग दिये हैं तो मिल रहा है कि वीपर इजी आया था तो मुस्ट प्रवैबली जो कट आफ इस बार अच्छा जा सकता है तफ कॉंपडिशन होगा ओके ओके थैंक्यों से बात करने के लिए क्या नाम है आपका कांति थाकुरू कौन से ब्राइंस के हैं आप फिजिक्स एमसी फिजिक्स आ आप अभी गेट का एक्जाम देकर आ रहे हैं कैसा एक्जाम गया आपका अच्छा गया लेवल ऑफ टफनेस कैसा था नॉर्मल था नहीं था था मतलब लास्ट एर के कंपारिसम में वाट वाज इजी और डिफिक्ट तो आमने लास्ट एर की कुछ कोशन्स अगेरा देखे ह होंगे फिर भी उस हिसाब से उसकी हिसाब से ठीक था जैसे पहले था वैसे कितना गटाओफ एक्सपेट कर रहे हैं आप हाई डूंट जो ओके सलिए बेस्ट ओफ लग आई होब आपका एक्जाम क्लियर हो आपका नाम क्या है आप नायाद हो कौन से बांस क्यांप मेक्यान अच्छे नहीं थे लास्ट आप लोग कि नाम किया है तेज़शुकला अवस पेपर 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 उस एजी बाद थेंग इस आपको का सौंज में आरा है ख्लिक कर रहे तो बिलकुल वनेगा नहीं तो तो इसी था पेपर आपको तो एजी था पेपर आपको तो तो एजी होता है किसी को aptitude or English बुह से बनता है किसी को technical पर पूद अँछे से ख़लों होता है तो मेरा स्टाइजी था कि मेरा फेलाए टाप्टिटूड़ एंगल्लिश अच्छे से ख़लू फिर सकान में एजी मांक स्था तो एज़िए अप्टिटूड एंगल्लिश का पेपर कैसा था था, यह वाने गेट का इग्जाम समपिरकेट है? इससे अप्रफिशतों यह कहिए? यह हैं नहीं कि लिखने गेट में सब्सक्राइब देखने, मैं में दिर्सक्षार्य को भी कहिंगा ते यह हैं कि यह मैं में दिख को परिख लाग किया एंग्जारे उन्हेरी पराइन। है रिए वाट इंष ए स्वेटिक जैता हो qो समय कि निनोंड एक फॉस जी गुस्यख हरने है उस मेजिए परवोज ओक हरते करों तो टिया रिए एंटरध्स समाइज़ पंस औरखीjust cambiar से इसित्हflix तो breath इस्टक्वरार इन जिंए आपड़ गल्य। लेट सी वाट विल हैपन के कट ओफ कितना एक्सपेट कर रहे हैं आप कट ओफ तो हाई जाएगा मेरे साब से 35-36 के आसपस होना चाहिए लेवल ओफ टफनेस कैसा रहा लेवल टफनेस सब्जेक्ट के साब से अलग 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 तफनेस था तो कुछ सब्जेक्ट के इस है काफी कुछ कॉंसेप्च्छल भी थे कुछ दो चार सब्जेक्ट के कॉंसेप्ट को मिला के भी ऐसे कोशन बनाया गया था उसमें तो अच्छा ही था पेपर भी लेकिन एजी भी था मला अगर सोच सके तो हो सकता था बन सकता था ऐसा है यह फर्स्ट अटेम्ट था आपका यह फर्स्ट अटेम्ट था ठीक है वेरी बेस्ट अफ लग वी होप फ्रम टीम ऑफ गेट अकाडमी दाट यू गाईज गेट वट यू तो जैसे कि अभी हम समने बात की बच्चों से बात की सबका एक्जाम ओवरॉल इजी गया है कट ओफ इस बार हाईर एंड पर एक्सपेट कर रहे हैं बच्चे I hope कि जितने भी लोगों ने एक्जाम दिया है उन सबका एक्जाम अच्छा ही गया हो गेट अकाडमी की तरफ स बहुत बहुत शुपकामनाई सब के लिए और I hope they achieve what they are looking for This is me Cheryl Thakur from TeamGate Academy with cameraman Kheem Lal signing out, goodbye, take care